Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा सोल्यूशन लेके आई हूँ जो आपके अंडर आईज में जो भी darkcircles है, पफीनेस है, रिंकल्स है, फाइन लाइंस है, सारी प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो जाएंगी। मैं आज आपको अपने हाथों से बताने वाली हूँ, आप अपने हाथों से बना सकते हो under eye gel, जिसे अगर आप लगातार टेन टू फिफ्टीन डेज इस्तेमाल करोगे तो आपके जो darkcircles की प्रॉब्लम है, रिंकल्स की प्रॉब्लम है, फाइन लाइंस की प्रॉब्लम, वो सारी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ज्यादा बातें नहीं करते हैं और देखते हैं इस under eye serum को किस तरीके से बनाना है और किस तरीके से अप्लाई करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगे और बेनिफिट लगे तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस under eye gel को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एलोवेरा जेल। आपको कोई भी मार्केट का एलोवेरा जेल लेना है। आपको वन स्पून के लगभग एलोवेरा जेल ले लेना है। एलोवेरा जेल हमारे पी एच लेवल को मेंटेन करता है, हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को एनहांस करता है। और उसके बाद हमें लेनी है एक पिंच टर्मरिक। हमें एक पिंच के लगभग हल्दी लेनी है। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं इसमें, और जो हमारे आईज के पास जो भी पफीनेस होती है, रिंकल्स होती है, उसको दूर करने में काम करती है। उसके बाद हमें लेना है थोड़ी सी कॉफ़ी। कॉफ़ी हमें एक पिंच के लगभग लेना है दोस्तों। कॉफ़ी में बहुत एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमारे स्किन के पास या हमारे जो अंडर आईज के पास जो भी ब्लड सर्कुलेशन होता है उसे इन्हांस करता है, ब्लड सर्कुलेशन में अच्छे से काम करते हैं कॉफ़ी। और ये सारी चीज़ों को कर देना है अच्छे से मिक्स। उसके दोस्तों, हमने under eye gel को इस छोटे से कंटेनर में स्टोर किया है। ये मेरे पास पॉन्ड्स का छोटा सा डब्बा था, मैंने उसमें स्टोर किया है। आपके पास कोई भी एयर टाइट कंटेनर हो आप उसमें स्टोर कर सकते हो। इसे आपको फ्रिज में रखना है। आप इसे आसानी से टेन टू फिफ्टीन डेज तक स्टोर कर सकते हो। आपने देखा कि हमने इस under eye gel को किस तरीके से बनाया है। अब मैं आपको बताती हूँ उसको किस तरीके से आपको यूज करना है। तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से आपको कर आ, स्टोर करना है। उसके बाद लेना है थोड़ा सा under eye gel, आपको रिंग फिंगर में लेना है। रिंग फिंगर में लेके ये दोनों रिंग फिंगर से आपको अच्छे से कर देना है मिक्स।
दोस्तों, ये अंडर आईज के पास जो जो स्किन होती है एकदम सॉफ्ट होती है, इसलिए आपको बहुत हल्के हाथों से इस तरीके से मसाज करनी है। इसे आप रात में सोने से पहले एक बार कर सकते हो और आप सुबह कर सकते हो। हल्के हाथों से इस तरीके से मसाज कीजिए, ऊपर भी और अंडर आईज में भी। इस तरीके से अगर आप मसाज करते हो तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके जो अंडर आईज के नीचे जो भी darkcircles हैं, पफीनेस की प्रॉब्लम है, अगर आपकी आई बैग फूले फूले होते रहते हैं, सूजे रहते हैं, तो वो भी दूर होंगे। और आपके किसी किसी के जो अंडर आईज होती है उसके नीचे फाइन लाइंस आ जाती हैं, रिंकल्स आ जाते हैं, वो भी धीरे धीरे आप खत्म होंगे। आप इसे लगातार सात से दस दिन तक आप इस्तेमाल करके देखो, आप खुद देखेंगे कि आपको बहुत इफेक्टिव रिजल्ट मिले। ये एकदम हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव जेल है, जिससे आप अगर कंटिन्यू इस्तेमाल करेंगे तो आपके जो अंडर आईज की प्रॉब्लम है, जो भी डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, पफीनेस की प्रॉब्लम है, सारी एकदम खत्म हो जाएगी। इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं वो आपको आसानी से घर में मिल जाएंगे और ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। दोस्तों, इस तरीके से आप under eye gel को प्रिपेयर कीजिए, लगाइए और देखिए रिजल्ट कितना अच्छा होता है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो या बेनिफिट लगी हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you.